असलाम अलेकुम दोस्तों जोडो का दर्ध हर घर की प्रॉब्लम है आज ऐसा उपाय बताऊं ऐसा सुलूशन बताने वाला हूं जिससे आपके पुरानी से पुरानी से पुरानी से पुराना दर्ध भी बहुत जल्दी आप क्योर कर सकते हैं छुटकारा पासकते हैं शुरू क दर्ध यह हर घर की प्रॉब्लम है इस्पेशली बड़ी एजवालों को हम लोग सब कुछ च्राय करने के बाद भी दर्ध से हार जाते हैं और इसका उपाय हमारी नेचर में अल्रडी मौजूद है वह है परिजात प्लांट के पत्ते इसके अंदर ऐसी प्रॉपर्टीस आय आए चले देख लेते हैं इसका इस्तिमाल किन बीमारियों में किया जा सकता है और इसको कैसे कंजूम करना है तबसे पहले पुरानी से पुरानी खासी हो नकसी बैना यानिर नाक कान गला में पानी या खून बैना पेट के कीड़ से भी बचाता हैं क्योंकि यह बीमारी अक अक्सक्राइन से बहुत जलदीरी यह फासिल हुआ है बुराने से बुराना जखम भी यह बहुत तेजी से भरता है क्योंकि इसमें अइरवेधिक प्रॉपरडी इस पाई जाती अच्छे से बॉयल करें तब तक बॉयल करना है कि जब तक आपका जो पानी है वो एक कप से आधा कप रह जाए उसके बाद इसको खंडा करने की लिए रखते थंडा करने के बाद रोज आना आप सुभा में खाली पेड अरली मौर्निंग उठके खाली पेड इसको कंजूम कर और दोस्तों देखते ही देखते ही यह आपकी जितनी भी प्रॉब्लम्स को है इसको आराम से रिजॉल्व कर देगा अगर आपको कॉंस्टिपेशन का इशू है या आपके डाइजेशन से रिलेड़ कुछ इशू है इसका इस्तिमाल डाइबिटीज वाले या बलड पेशर के प्रजीज भी कर सकते हैं इसके इस्तिमाल से आपकी डाइबिटीज बलड पेशर बहुत जल्दी कंट्रोल में आ जाता है और इसका इस्तिमाल अगर आप कंटिनसली करते रहें तो एक टाइम के बार आपका बलड पेशर और डाइबिटीज की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाती है लेकिन आप इसका इस्तिमाल करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से जरूर सला ले ले अगर आपको और कोई प्रॉब्लम है या कोई ऐसी मेडिकल कंडिशन फेस कर रहे हैं जो काफी पुरानी है तो यह सब चीज़े यूज करने से पहले दोस्तों एक बार के बाद आप इसको यूज करना शुरू करें तो दोस्तों अगर आपको यह इंफरमिशन पसंद आई तो लीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरू करें